बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। तो आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है टीम वर्क। पोर्टफोलियो की एंट्री नंबर फोर है ऑफ block 1. ठीक है, इसमें आपने अपने थोड़ी सी मॉडिफिकेशंस करनी है, टेम्पलेट है, इस पे आपने रिफ्लेक्टिव राइटिंग करनी है। वैसे बहुत ज़्यादा मॉडिफिकेशंस की ज़रूरत नहीं है, एंड में थोड़ी सी मॉडिफिकेशन की ज़रूरत है, वो मैं आपको बता दूँगी कि क्या करना है और कैसे करना है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं with the introduction of team work. Now what is team work? हम सबको पता है कि कोलेबोरेटिव एफर्ट करेंगे when a group of people करेंगे collaborative effort for the sake of achieving the same ambition और द सेम एम, तो उसको हम क्या कहते हैं, टीम, टीम वर्क कहते हैं। ठीक है, इन क्लिनिकल सेटिंग्स क्या होगा हमारे पास? ऑफ कोर्स हमारा एम ये होगा कि पेशेंट की वेलफेयर के लिए हम काम करें और जो है पेशेंट को जो है जल्दी से उसको रिकवरी की तरफ लेके जाएं। तो ये हमारी क्लिनिकल सेटिंग्स में टीम वर्क का मकसद होगा। कोटेशंस ऐड कर सकते हैं, पिक्चर्स ऐड कर सकते हैं। It is a fuel that allows common people to attain uncommon results. ठीक है, इसके बाद आ जाते हैं करेक्टरिस्टिक्स ऑफ अ टीम पे। हमारे जो एस एल ओज हैं उनमें क्या है कि करेक्टरिस्टिक्स ऑफ टीम बताएं। हमने यहाँ पे स्पेशल रेफरेंस ली है to health care settings. Characteristics of team in general भी हम बता सकते हैं, लेकिन ऑफकोर्स हमारी मेडिकल फील्ड है, medicalstudents हैं, तो with reference to health care settings बता रहे हैं कि इंटरडिसिप्लिनरी कोलैबोरेशन होनी चाहिए। फॉर एग्जांपल एक डॉक्टर है, अब जो भी हमने पेशेंट केयर करनी है उसमें सिर्फ डॉक्टर का तो रोल नहीं है, डॉक्टर का भी रोल होगा, नर्स का भी रोल होगा, फार्मासिस्ट का भी रोल होगा, जो लैब वाले होंगे उनका भी रोल होगा, रेडियोलॉजिस्ट का भी रोल होगा, जितने भी डायग्नोस्टिक टेस्ट्स होते हैं उनका सबका रोल होगा। ठीक है, उसके बाद उसके जो अटेंडेंट्स हैं उनका भी रोल होगा। ठीक है, तो सबने कोलैबोरेटिव एफर्ट करनी है ताकि वो पेशेंट को बेटर फील करा सके और जल्दी रिकवरी की तरफ लेके जा सकें। ठीक है, इसके अलावा पेशेंट सेंटर्ड केयर होनी चाहिए या फिर एम ओरिएंटेड प्रोफेशनल्स होने चाहिए। ठीक है, एम ओरिएंटेड टीम होगी कि जो बाकी डिफरेंसेस हैं उनको साइड पे रख के उस वक्त के लिए आपने अपने एम पे फोकस करना है। ठीक है, इसके अलावा म्यूचुअल रिस्पेक्ट, ऑफ कोर्स अगर म्यूचुअल रिस्पेक्ट नहीं होगी तो जो है टीम सही से वर्क ही नहीं कर पाएगी, टीम वीक होगी, ट्रस्ट वर्दी नहीं समझेंगे लोग एक दूसरे को। जब वो एक दूसरे की रिस्पेक्ट नहीं करेंगे तो ऑफकोर्स ट्रस्ट भी नहीं करेंगे, और जब ट्रस्ट नहीं करेंगे तो जो वो अपना असाइंड काम है वो सही तरीके से नहीं कर पाएंगे। क्यों? क्योंकि हर पॉइंट पे किसी न किसी को किसी एडवाइस की ज़रूरत होगी या किसी हेल्प की ज़रूरत होगी। जब वो दूसरे पे ट्रस्ट नहीं करेगा तो वो उसकी एडवाइस भी नहीं लेगा और उसकी हेल्प भी नहीं लेगा, जिसकी वजह से टीम का जो सारा फ्रेमवर्क है वो तबाह तबाह बर्बाद होकर रह जाएगा। ठीक है, इसके बाद आते हैं प्रॉब्लम सॉल्विंग। प्रॉब्लम सॉल्विंग सबसे ज़्यादा डिपेंड करती है उस टीम के लीडर पे कि जो जो भी पर्सन है उस टीम में, एक स्पेसिफिक हेल्थ केयर सेटिंग में जो लीडर है, ठीक है, उसका ये रोल होना चाहिए कि उसको पता होना चाहिए कि उसने कब लोगों की सुननी है, अपने टीम मेंबर्स की सुननी है और कब खुद डिसीजन लेना है। ठीक है, तो इसको हम आगे भी देखेंगे कि हमारे हमने भी देखना है कि मेंबर्स एक टीम में कौन कौन से रोल्स होते हैं, उसमें हम इसको देखेंगे। ठीक है, फिर हमने देखनी है कि टाइप्स ऑफ टीम्स क्या होती हैं, ये भी with special reference to clinical settings है।
मेडिकल टीम्स होंगी, जैसे कि हमारे पास थेरेपिस्ट होंगे, डॉक्टर्स होंगे, नर्सेज होंगी, फार्मासिस्ट होंगे, ये क्या होगी, एक मेडिकल टीम होगी जिसने पेशेंट को डायरेक्टली डील करना है, उसको दवाई देनी है, उसकी थेरेपी करनी है या फिर उसका डायग्नोसिस करना है। इसके अलावा नर्सिंग टीम्स होंगी जो उसकी बाकी जो है इन चीज़ों का, छोटी मोटी चीज़ों का ख्याल रखेंगी कि उनको कब ड्रिप देनी है, कब नहीं देनी है और ये सब कुछ। सर्जिकल टीम्स होंगी। सर्जिकल टीम्स में कौन कौन होता है? सर्जन होता है, एनेस्थीसियोलॉजिस्ट्स होते हैं, लैब टेक्नीशियंस होते हैं। इसके अलावा भी एक पूरी टीम होती है, नर्सेज भी होती हैं, सब होते हैं सर्जिकल टीम्स में और फिर वो मिलके कोलैबोरेशन करके ही सर्जरी होती है। सर्जन हिमसेल्फ क्या करता है, जैसे अगर आप कार्डियक सर्जरी की बात करें, अगर बाईपास हो रहा है तो जो वहाँ पे लोग मौजूद होते हैं, बाकी जो कह लें कि बाकी जो सर्जन की टीम है एक्सेप्ट फॉर द सर्जन, वो पहले से ही जो है पूरा कट भी लगा के रखते हैं और जो है हार्ट को भी दिल बॉडी से बाहर निकाल के रखते हैं। सर्जन का काम बस इतना होता है कि वो जो भी उसने स्टिचेस वगैरह लगाने हैं या जो भी प्रोसीजर हार्ट के अंदर करना है वो वो कर देता है और बाकी वो नेक्स्ट पेशेंट की तरफ मूव करता है। ठीक है, तो सर्जरीज़ में जो मेजर काम है वो सर्जन करते हैं, बाकी सारा काम भी जो बाकी स्टाफ है वो करता है। ठीक है, इसके बाद हम आ जाते हैं अदर टीम्स पे। लेबोरेटरी टीम्स हैं, रिहेबिलिटेशन टीम्स हैं, आईसीयू टीम्स हैं, फार्मेसी टीम्स हैं। इसके अलावा कौन सी टीम्स हो सकती हैं? इसके बाद हम आ जाते हैं स्टेजेस ऑफ टीम डेवलपमेंट में कि एक टीम को डेवलप होने के लिए किन किन स्टेजेस से गुजरना पड़ता है। सबसे पहले स्टेज होगी forming. Of course team members जो हैं वो जैसे अगर हम कहते हैं हेल्थ केयर सेटिंग्स है तो ऑफ कोर्स शुरू से ज़्यादातर लोग एक दूसरे को नहीं जानते होंगे। स्टार्ट इस तरह से होगा कि बातचीत होगी आपस में, उनकी सेम वार्ड है तो वो लोग आपस में बात करेंगे, कम्युनिकेट करेंगे। पहले शुरू में फॉर्मिंग में क्या होता है, फॉर्मिंग फेज़ में कि हेजिटेशन होती है और जो वो कम्युनिकेशन में हेजिटेशन होती है और कॉशियस होकर बात करते हैं कि हमारी कोई बात किसी को बुरी ना लग जाए, क्योंकि वो अनअवेयर होते हैं दूसरे की जो है रवैयों से। ठीक है, इसके बाद क्या होता है, स्टॉर्मिंग। पहले फॉर्मिंग होगी फिर स्टॉर्मिंग होगी। स्टॉर्मिंग में क्या होता है कि कॉन्फ्लिक्ट्स होते हैं और डिसएग्रीमेंट्स होते हैं, क्योंकि जो उनका जो पहला वाला फ़ेज़ है जिसमें वो ज़रा ज़्यादा कॉशियस होते हैं वो जा चुका होता है और अब वो थोड़ा बहुत एक दूसरे के जो है एक दूसरे को के साथ अपनी जो राय है वो शेयर करना शुरू कर सक कर कर देते हैं। तो जब राय शेयर करते हैं तो उसके बाद उनके ऑफ कोर्स कॉन्फ्लिक्ट्स भी होते हैं, तो इसको हम क्या कहते हैं, स्टॉर्मिंग। इसके बाद होती है नॉर्मिंग। नॉर्मिंग ये होती है कि नॉर्म्स डेवलप हो जाएं एक टीम की, एक स्पेसिफिक टीम की, कि ये ये हमारी टीम में अलाउड है, ये हमारी टीम के जो है बाउंड्रीज़ हैं, ऐसा हम कर सकते हैं और ऐसा हम नहीं कर सकते हैं। ठीक है, तो इस तरह से ये होती है नॉर्मिंग। इसके बाद आती है performing. Performing is the best stage of a team. ये क्या है कि जब उसने एक टीम ने अपने बेस्ट लेवल पे परफॉर्म करना है और अपना मैक्सिमम आउटपुट देना है टू कंप्लीट इट्स एम। ठीक है, नॉर्म ये नॉर्मिंग के बाद आती है परफॉर्मिंग और परफॉर्मिंग के बाद आती है ट्रांसफॉर्मिंग। ट्रांसफॉर्मिंग में क्या होता है कि अब जो है टीम ने अपना टास्क इफ़ेक्टिवली कर दिया, ठीक है। फॉर एग्ज़ाम्पल एक पेशेंट था और वो आईसीयू में इमरजेंसी में आया फॉर एग्ज़ाम्पल और एक टीम थी पूरी और उन्होंने उसको फ़ौरन देखा, डायग्नोज़ किया और उसके बाद उसकी सर्जरी हुई, उसके बाद उसने जो है रिकवर किया और फिर उसकी थेरेपीज़ भी हुई। अब वो पेशेंट रिकवर कर चुका है, रिकवर या तो कर चुका है या अभी आहिस्ता आहिस्ता रिकवर कर भी रहा है, तो पेशेंट की जो रिकवरी टीम थी उसकी डिसबैंडिंग शुरू हो जाएगी। यानी जिसने शुरू में इमरजेंसी में उसमें उसको डील किया था वो तो अब उसको डील नहीं कर रहा होगा, वो किसी न्यू पेशेंट को डील कर रहा होगा। तो जो टीम है बेसिकली उसकी डिसबैंडिंग शुरू हो जाएगी कि जिस जिसने अपना जो जो अपना काम पूरा कर चुका है वो उससे अलग हो जाएगा और वो अपने मतलब नई टीम के साथ जो है काम करने लग जाएगा और टीम की डिसबैंडिंग हो जाएगी। अब आ जाते हैं वेरियस टीम रोल्स पे। ये जनरल टीम रोल्स हमने लिए हैं कि लीडर होगा, कोऑर्डिनेटर होगा, फैसिलिटेटर होगा, कम्युनिकेटर होगा, प्रॉब्लम सॉल्वर होगा और क्वालिटी कंट्रोलर होगा। प्रॉब्लम सॉल्वर ज़्यादातर लीडर ही होता है क्योंकि उसी को डिसीजंस लेने होते हैं और उसी की सब मानते हैं, ठीक है। अब बैरियर्स क्या हैं to effective team work? Poor communication is the most important barrier कि अगर आपकी एक टीम है और आप उससे सही से कम्युनिकेट नहीं कर पाते, आपके ख़यालात नहीं मिलते, तो पुअर कम्युनिकेशन होगी। पुअर कम्युनिकेशन की वजह से जो है गलत फहमियाँ भी होंगी और उसके बाद ऑफ कोर्स कॉन्फ्लिक्ट्स होंगे। Lack of trust is the second point कि अगर आप, मैंने पहले भी बताया कि अगर आप अपने टीममेट पे ट्रस्ट नहीं कर रहे तो आप उसकी एडवाइस लोगे भी नहीं, उसको एडवाइस सही दोगे भी नहीं। जब एडवाइस सही नहीं दोगे, हेल्प भी नहीं लोगे तो ऑफ कोर्स टीम वर्क नहीं होगा। लैक ऑफ ट्रस्ट ही, जो ट्रस्ट था वही मेन एलिमेंट था टीम वर्क का, क्योंकि आप जब एक कलेक्टिव एफर्ट है तो ऑफ कोर्स ट्रस्ट तो करना पड़ेगा, अगर नहीं करेंगे तो टीम वर्क सही नहीं होगा। उसके बाद है लैक ऑफ लीडरशिप, कि आपका जो लीडर था वही सही नहीं था, ठीक है। तो लैक ऑफ लीडरशिप में क्या है कि किसी जो कोई भी आपका लीडर है या आपकी पूरी टीम है उसमें किसी में भी लीडरशिप क्वालिटीज़ ही नहीं है कि उसे पता चले कि कब डिसीजन मेकिंग करनी है, कब सबकी सुननी है और कब अपनी सुनानी है, ठीक है। इसके अलावा रेजिस्टेंस टू चेंज, अगर टीम रेजिस्टेंट होगी चेंज के लिए, मसलन अगर वो जो है कोई भी टीम का मेंबर है, एक स्पेसिफिक मेंबर है या दो तीन मेंबर्स हैं या पूरी की पूरी टीम ही है जो नई चीज़ों को अडॉप्ट नहीं करती जल्दी से और सिचुएशन के अकॉर्डिंग, मतलब इसको कहते हैं अडेप्टेबिलिटी। अगर आपकी अडेप्टेबिलिटी सही नहीं है, आप सिचुएशन में फ़िट इन नहीं हो सकते, सिचुएशन के हिसाब से अपने प्रोसेसेस को, अपने टाइम सेटिंग्स को, अपने टाइम लिमिट्स को और अपनी प्रायोरिटीज़ को मैनेज नहीं कर सकते, तो of course team team work effective नहीं होगा। तो ये बैरियर्स थे कुछ। बाकी आपको अगर कुछ और इसमें पॉइंट समझ आए तो आप ऑफ कोर्स लिख सकते हैं, ऐड करें ज़रूर। इसके बाद जो थोड़ी सी चेंजिंग मैं कह रही थी कि करनी है वो है सेल्फ़ एवेल्यूएशन। सेल्फ़ एवेल्यूएशन में आपने क्या करना है कि दो हेडिंग्स बनानी है कि पॉजिटिव एस्पेक्ट्स क्या हैं और नेगेटिव एस्पेक्ट्स क्या हैं, और आपने फिर उसमें लिखने हैं कि आपने टीम, अगर आप टीम वर्क करें तो उसमें आपके पॉजिटिव एस्पेक्ट्स क्या होंगे। मसलन आपके अंदर किसी के अंदर लीडरशिप क्वालिटीज़ होंगी और किसी के अंदर ऐसी क्वालिटीज़ होंगी कि वो अच्छा मेंबर बन सकता होगा या अच्छा कोऑर्डिनेटर बन सकता होगा या फिर वो जो है क्वालिटी कंट्रोलर बन सकता होगा। इनमें से कुछ भी जो है, अगर आप में कोई ऐसी क्वालिटी है कि आप इन टीम रोल्स में से कुछ भी ले सकते हैं तो आप उसको लिखें कि मेरे अंदर ये ये क्वालिटी है, मैं ये ये टीम रोल्स ले सकता हूँ और मेरी इस इस वजह से मैं ये टीम रोल चूज़ कर रही हूँ, ठीक है। उसके बाद आप आएंगे नेगेटिव एस्पेक्ट पे। नेगेटिव एस्पेक्ट्स में आपने देखना है कि आप में क्या क्या चीज़ की कमी है, ठीक है। मसलन आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छे नहीं हैं या फिर लैक ऑफ ट्रस्ट है, लैक ऑफ लीडरशिप है, रेजिस्टेंस टू चेंज है, आप चीज़ों को अडाप्ट नहीं कर अडेप्ट नहीं कर पाते। तो फिर नेगेटिव एस्पेक्ट्स में आपने ये लिखना है कि किस किस तरह से आपको टीम वर्क में डिफ़िकल्टी आती है और किस किस तरह से आपको टीम वर्क में जो है आसानी होती है, वो आपने पॉजिटिव में लिखना है। इसके अलावा अगर कोई आप अपने साइंस प्रोजेक्ट वगैरह का लिख सकते हो तो वो भी आप लिख सकते हैं कि भाई मैंने किया था साइंस प्रोजेक्ट और इस तरह से हमने टीम वर्क किया था एंड it went well और it went bad, जो भी है उसमें जिस तरह का भी आपका एक्सपीरियंस लिखा रहा वो भी लिख सकते हैं, ज़रूरी नहीं है, लिख सकते हैं। पिक्चर्स ऐड करें, कोटेशंस ऐड करें and then you will be done with your entry number 4. Okay, so that's all for today. I hope you find this video useful. Stay tuned and get subscribed to my channel. Further, don't forget our Palestinian brothers and sisters in your prayers. Thank you so much.